Welcome to TV का पटाखा। वेल दोस्तों, taarak mehta ka ulta chashma इस शो की फेम एक्ट्रेस daya ben, जी हाँ दोस्तों, यानी कि disha वखानी इस वक्त अपनी ज़िंदगी के शायद सबसे कठिन दौर से गुजर रही हैं। जी हाँ, ऐसा इसीलिए क्योंकि disha वखानी ने हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया है और वो वीडियो जमकर वायरल भी हो रहा है। उस वीडियो में disha वखानी का जो रूप नज़र आया है वो बहुत ही दिल दहला देने वाला है। वो disha वखानी जो daya ben के किरदार से घर घर में फेमस हो चुकी थी, घर घर की दया बहू, गरबा क्वीन बन चुकी थी, अचानक से उनकी ज़िंदगी में ऐसा क्या हो गया कि हाथ में बच्चे को लिए एक उदास सा चेहरा बनाकर disha वखानी रो रो कर अपना दर्द जाहिर कर रही हैं। वेल, आपको बता दें कि disha वखानी पिछले पाँच छः सालों से tarak mehta में वापसी नहीं कर रही हैं। ना मेकर्स disha वखानी की एंट्री पर कंफर्मेशन देते हैं और ना ही पूरे तरीके से इस बात को नकारते हैं। बस हर बार यही कहा जाता है कि daya ben जल्द ही वापस आएंगी। लेकिन दोस्तों, ऐसे में जहां एक एक करके सारे किरदार बदल रहे हैं, सारे किरदार पुराने जितने भी tarak mehta के थे वो सभी शो को छोड़ रहे हैं, उसमें ऐसा लगता है शायद नई दया भाभी भी आ जाएंगी। लेकिन दोस्तों, daya ben का tarak mehta छोड़ने के बाद कैसा हाल हो चुका है? क्या वो पैसों की मोहताज हो गई है? क्या उनके घर की हालत खस्ता है? आखिर क्यों daya ben के इस रूप ने हर किसी की आंखों में आंसू ला दिया है? क्या है ये पूरी खबर? दोस्तों, आपको बता दें कि ये वीडियो जो जमकर वायरल हो रहा है उसमें कई जगहों पर इस तरह के कैप्शंस हैं कि daya ben की हालत ख़राब है। लेकिन आपको बता दें कि ये वीडियो 2008 में आई एक फिल्म का है जिसके लीड एक्टर तुषार कपूर और अनुपम खेर थे। उस फिल्म में disha वखानी ने भी एक ऐसे ही महिला का भेस लिया था जो काफ़ी उत्पीड़ित है और हाथ में उसके बच्चा है और उसके साथ उनका एक मोनोलॉग था और इसमें तुषार कपूर उनका इंटरव्यू कर रहे थे जो उनके फिल्म का किरदार था। और यही वीडियो आज सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और लोग ये कह रहे हैं कि tarak mehta छोड़ने के बाद disha की हालत ख़राब हो गई है। आप क्या कहेंगे? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।